चैप्टर नाइन सिख्ष्थ क्लास मैथ अगला टॉपिक हा मैरिंग एंगल्स बाइ प्रोट्रेक्टर प्रोटेक्टर अब प्रोटेक्टर है यह यह दे विच मैरिंग स्केल लगी होई है राउंट सेमी सर्कुलर और यह इनू किस तरह आपा मैर करना है जो दो ता लेफ्ट दो राइट नू एंटी क्लोक्वाइज दना को मना है यह दर ओ दर को मांगे तो दो नीचे आली स्केल देखनी है जो दो एंगल नू मैयर करना है जो दो एदर नू चलांगे उदो यूज करांगे अपा उपराली स्केल यह जाद रखना है यह सब तो इंपॉर्टेंट है जड़ा मैयर मेंट है ओ डिगरी है डिगरी मालों कोई एंगल लगाए सत्तर डिगरी जहां तर शत्तर डिगरी लिखो नहीं ते सत्तर देउपर आपा इतना छोटा सरकल दा पादने इत डिगरी दा निशान है एंगल जो हमेशा डिगरीयां दे विची माप्या जन्दा है आ एंगल है ओ भी थे ओई अर्याँ आम ची नि इन्हों रेज भी कह सकने अप़ाँ उन आ एंगल विच बनेआ होया जिद्धर बनेआ होया ओही एंगल अप़ा मापणा है उन बार भी एंगल बन रहाँ थे जिदा बार रिफ्लेक्स एंगल बन रहाँ जिद्धे निशान बनेया है उद्धरों ही अपा मपना है लो देखो किस तरह पहला डी रखलो डी नू रखना जिद्धे आते नू मिल दियाने जाद रखना एक होर गल नू आते न पॉंट मिल दे पे ने एक आ लाइन एक यदर दिलाइन एक ओपर लिया। आनीचे आ रहाई डी ती ए मलागे जरा तियान ना बड़े एकुरियेट ली रखना लौह मिल गी हैंने अच्छी तरह देख लेना बिलकुल उपर निगा उपर रखनियत थे जड़ी तोड़ी आईज दी है उन्हों प्रॉपरली कंसेंट्रेट करना है उन्हों में पंजार डिग्री तो एक निशान अगे है साइन अगे है बन गया 51 डिग्री टेन टवन थेर्टी फॉर्टी 50 तो एक डिग्री अघया गया निशान एंहे हार एक डिविचे एक डिग्री दे निशान एक सो एह एक सो टी निपढ़ लाना इन्हों inner twenty निपढ़ लाना तीन निपढ़ नहों पढ़ ना 51D जोथ इदर वह चलांगे आपनी चाली स्केल देखांगे जो इदर चलांगे तो उपरा ली स्केल देखांगे तो इथे लेख देना आपना 51D ऑन एदर इतना मलाती है, होन इदरों को एंगल इदर चल रहे है, देख रहे हैं तुसी होन मैं उपर आली स्केल देखूंगा आ इतने नाइंटी आगे, नाइंटी तो बाद हंडर्ड हंडर्ड तो पांचे निशान अगें हंडर्ड फाइव आगया, एदा मतले एंगल आगया आगल बी ओ, उ एवी लिख सकदें, आगल व लिख सकदें, आगल व लिख सकदें, आगल आगल फी ओ क्योवी लिख सकदें, आपर आगल अबड़ल नहीं लिखना है, इसाद रखो, खई हैं लाओ लिख सकदें hain, बचे इंगल ABO, ऊ. वह दरहलों यह इंगल B O, गल्त है, उनने ठीक प्रवल्म बांडे जो जो भुड़ेक्स अंगंगर आ अउद आक ँन्हें राइस? दिच्ट, अंब्स तर्सीय कितने इतना करने, अंदर और पहल है जड़ा, एंगल ऐंस, 142 थो जबा गरे चृते हैं, एतना लूआ करो, अंदरुन चुछ रहते हैं. ये बंदा पर 71 72 डिग्री है बंदा पर 70 एक मेंट है रो बिल्कुल ठीक रखनी है एक रीब्स एकुरेटली बंदा पर 71 थे बंगे 71 डिग्री एदर आल एंगल इन्हों सी की करांगे 360 दे विच्च हो 71 डिग्री कटा देंगे complete angle 360 दे होंदा ते इन्हों अपन 360 चो कटा देंगे ये आगया 289 डिग्री ये जड़ा reflex angle आजेगा है बार आला XO Y डिग्री क्योंकि बार आला मापना से उन्हें नो directly तपा मापनी सकते क्योंकि ये जड़ी डिग्री तक ही है लोगे गलना जाद रखनी है next आगया types of angles पहला है zero angle zero angle whose measure is zero degree जेदा जे डीनल माप दे हैं तो zero degree होदा measurement होवे तास उन्हों के ने है zero angle उन्हों बनोना के दा है जिस तरह आएक line segment ओए है उन्हों दूसरी line segment होई है दा मतलब आदेख रहे हो तुसी ओए मैं एक ray draw कर देती है ray draw किती है जो arm कहलो उन्हें दे उपपर ही जे zero degree ता angle है दा मतलब डिग्रीयां मोवी नहीं कीती है दुझी line वे दे उपपर ही आजेगी दूसरे एंगल राइट एंगल और राइट एंगल की एन एंगल whose measure is 90 डिग्रीयां डेफिनेशन आपनी कपी च लिख ले नहीं है नाल फिग्र बना नहीं है 90 डिग्री जेस तरह एंगल यहों भी हो 90 डिग्री दा एंगल किस तरह बना दे हो एक वरी देख लो एक रे ओ एक्स खिचलो एथे परकार रखो एदे इनिशिल पॉइंट थे एदर बनाओना थे दूजी साइट थे भी बना सकते हैं अपना रेन उल्टाके भी एथे रखो परकार एद्दा चाप लगा देयो फिर एथे रखो परकार दूजी यार्क लगा देयो चाप नोई आर्क गैनने एद्दा उपर कमा देयो पिन नाली परकार मों नहीं खुली रखनी है नहाद रखना जयोदो अधे रख बीदे रख है इन्हीं परकार ही यह न सी रखay दुबारा उयसी ऐह की बtoiकर्णा यह सब्सक्राइब ऊन्हानग वापस लेगे के dope Grande एक्स़वाइग्रिक कॉल कुल टू 50 डिगरी वान राइट अग्या गया स्टेट एंगल एंगल हुज मैजर इज वान एटी डिग्री एथे ओ एकलाइन सेगमेंट एदर है बिल्कुल हो दे उल्ट ओ भी रहागी है तो दोना दे विचे किने दा एंगल बन गया वान एटी डिग्री दे बिशक तुसी इनू डी दे नल मापलो एथे एकल टो डिग्री लोग जाद रखे हो स्टेट एंगल के दे बरबरा इटी डिग्री दे अग्या गया गया एक्यूट एंगल ऑन एंगल हुज मैजर इज बिट्वीन जीरो एंड नाइंटी डिग्री ओदा ना किया है एक्यूट एंगल डैफिनेशन अफिर कॉपीच लो 89.9 तकी केड़े हो गए acute angle 90 दा right angle हो गया 90 तो शोटा जे 0 तो बड़ा 0 और 90 दे विचकार जेड़े angle बंगे दीज आर acute angles जिना 45 डिग्री दा भी acute angle है 65 डिग्री जाल सो acute angle अग्या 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 अप्ट्यूज एंगल फूज मैजर इस 90 डिग्री एंड 180 डिग्री जेड़े बिट्वीन 90 एंड 180 जेड़े angle 90 ते 180 डिग्री दी विच हो नो की कह दें आप्ट्यूज एंगल उन देखो 90 तह थे बंदा और 90 तो बड़ा हो गया धेक्रवे एंगल देख्या यूडवे फूज एंगल एंग्या बन गया एंगल यूव ली इज एंगल ऑन्मास इंग्रुज विछकार जेड़े एंगल होंगे दीज आर अप्टियूज एंगल जेथा 120 डिग्री डैट इस अप्टियूज एंगल अगया ओन थर्टी ओन फॉर्टी वन फिफ्टी नाइन दीज आर अल अप्टियूज एंगल क्योंकि ये 180 और 90 दे विछकार ने अगया अगया एंगल एंगल हूज मैजर इस 360 डिग्री इननों कमा देओ पूरा पूरा कमा देओ वापस थे पहुंचोगे थे बन गया 360 डिग्री ओन एपॉइंट भी तही आ गया कॉम के हे रे इत्थ ही आगे नों विद्दा ही लिखांगे एंगल एओ बी इस इकल टो 360 डिग्री पूरा क गया निशानी यह तो पता लगदा भी एंगल कम्प्लीट एंगल जे ना पाई हुंदी फिर जीरो एंगल बन जाना जी गया जे नों अपना इद्दा ना इंडिकेट कर देंगल अग्या गया गया रेफ्लेक्स एंगल एंगल हूज मैजर इस बेटिविन 180 एंड 360 डिग्री 232 70 जिदा 270 डिग्री है इस आल्सो रिफ्लेक्स एंगल आल्सो रिफ्लेक्स एंगल जेड़ा 180 तो 360 दे विचकार होवे उन्हों रिफ्लेक्स एंगल केंदेने एंगल आपनी फिर कॉपी चले के चीतरां याद कर लेने हैं